नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंशन नव विद्ध्यूतीकरत जोधपुर जैपुर रेलमार्क पर रंधंबूर सुपरफास सहत पांच जोड़ी और ट्रेनों का अलक्ट्रिक इंजन से संचारन प्रारंब किया जा रहा कर्णि बंदल के राइका बाग से फुलेरा रेल्वे स्टेशनों के भी इचलेक्टृ इल्टिश्री फिशटन का कारें पूरा होने के पृष्षात ट्रेनों का चरड़ बत corazón की जगा इलक्ट्रिक इंजन से संचारन किया जा रहा है इन ट्रेनों का अब तक सवाई माधुपूर में इंजन बदला जा रहा था DRM ने बताया कि अब जोधपूर सजयपूर के रास्ते चलने वाली ट्रेन जोधपूर मनार गुडी सुपरफास सापताएक 7 नवंबर भगत की कोठे इंदोर रन थंभूर सुपरफास्ट 9 नवंबर जोधपूर विक्षाखा पटनम एक्सपरस सापताएक 9 नवंबर से तेरुचर्णा पल्ली हम सफ़र सुपरफास सापताएक 13 नवंबर और जोधपूर मंदल से गुजरने वाली विक्षाखा पटनम सुपरफास्ट 2 सपताएक 10 नवंबर से डीजल की जगा इलक्ट्रिक इंजन से चलने लगेगी इन ट्रेनों का वर्तमान में अवागमन मिंसवाई माधुपूर स्टेक्शन पर डीजल इंजन बदला जा रहा था लेकिन अप रारम से अंथे तक इंजन से संचालन होने से इंजन बदलने में डगने वाले समय की बचत होगी और ट्रेनों का संचालन अधिक सोगम होगा के लिए फाइद मन् बदला में अधिर लाक्रवारन के लिए फाइदामांत होती है इन से प्रदूशिय निकम होता है और प्रण खपत को नियुंतौद करने में मदद मिलती है ना सिर्फ प्रतूशन में कमी आती है बलकि उर्जा खपत को भी नियुंत्रन मिलता है इस कदम से इभाती रेल्वे ने ठिकाव विकास की और आगे बढ़ा है साथ एलेक्ट्रक ट्रेनों से पर्यावरन संद्रक्शन भी हो रहा है